Board Exam का टॉपर कैसे बने, How to prepare for board exam 2025, Inter Matric, How to become a topper in 2025 board exam, board exam 2025। नमस्कार प्यारे साथियों, आपका स्वागत है हमारे एक नई पोस्ट में। दोस्तों, इस पोस्ट के माध्यम से हम आपको 2025 board exam की तैयारी के बारे में बताएंगे कि आपको कैसे तैयारी करना है, किस प्रकार से आप लोग टॉपर बना सकते हैं और टॉपर की क्या निशानियां हैं, आपको किस तरह से नोट्स बनाना चाहिए कि आप लोग भी Board Exam में 95% या टॉपर की लिस्ट में जरूर आ जाए। इस पोस्ट को पूरा देखिए बच्चों। टॉपर बनने के लिए टाइम टेबल से पढ़ना चाहिए, यह सही बात है, लेकिन कुछ टॉपर ऐसे भी निकले हैं जिन्होंने कहा है कि मैं टाइम टेबल से पढ़ाई नहीं करता था, फिर टॉप किया। तो आपको यह जरूरी नहीं कि टाइम टेबल के अकॉर्डिंग ही आपको पढ़ना चाहिए। ऐसे टॉपर का निशानी होता है कि वह टाइम टेबल के अकॉर्डिंग पढ़ता है। अगर आप लोग नहीं भी पढ़ेंगे तो अच्छा करेंगे, आपको जैसे अच्छा लगे वैसे आप लोग पढ़िए, लेकिन टॉपर बनने के लिए टाइम टेबल होना चाहिए। अगर आपको अच्छा लगता है बिना टाइम टेबल के पढ़ने के तो वैसा भी पढ़ सकते हैं। जो टॉपर जो लोग होते हैं सेल्फ स्टडी से टॉप करते हैं, ना कि ज्यादा ट्यूशन करके, क्योंकि ज्यादा यादें सेल्फ स्टडी करने से होती है। अगर आप लोग टॉपर बनना चाहते ही हो तो खुद का नोट्स बना, यानी खुद का नोटिस खाने का मतलब आप लोग ट्यूशन में जो पढ़ते हो या ऑनलाइन में जो भी पढ़ते हो अपने हाथों से लिखो, इससे आपको अपनी बातें समझ में आएगी, अपने हाथों के द्वारा लिखा हुआ रहेगा। तब तो आपको अभी से नोट्स बनाना चाहिए। हर एक सब्जेक्ट का अलग अलग कॉपी आप लोग खरीद लीजिए मार्केट से जाकर के, और अच्छे तरीके से लिखिए, जिससे आपको बेहा। दोस्तों, टॉपर बनने के लिए कोई भी घंटा निर्धारित नहीं किया गया है। कितना घंटा आप लोग पढ़ोगे तो टॉपर बन जाओगे। आपको हर बात समझ के पढ़ना है, चाहे आप चार घंटा पढ़िए या दस घंटा पढ़िए। अगर आप लोग चार घंटा मेहनत से पढ़ते हैं, समझ करके पढ़ते हैं, तो वह दस घंटा के बराबर है। अगर आप लोग दस घंटा जैसे तैसे पढ़ते हैं तो वह एक घंटा के बराबर भी नहीं है। यानी मेरा कहने का मतलब है कि आप लोग पढ़िए तो पूरा मन से पढ़िए कि हर बात आपको याद हो, समाज के पढ़िए, डेडिकेशन के साथ पढ़िए तो आपकी सारी बातें क्लियर होगी, जिसे आप लोग कम समय में तैयारी कर पाएंगे। अगर लापरवाही में तैयारी करेंगे तो आपका ज्यादा समय की भी खपत होगी, यार आपका दिमाग भी खराब होगा। इसीलिए कम समय में बेहतरीन से बेहतरीन पढ़ाई करने का प्रयास करें। टॉपर बनने के लिए रिवीजन भी जरूरी है। जी हां दोस्तों, टॉपर बनने के लिए रिवीजन तो ही सबसे बड़ा मूल मंत्र है, क्योंकि जो टॉप किया वह सेल्फ स्टडी के जरिए ज्यादातर रिवीजन किया है। अगर आप लोग रिवीजन शुरुआती से करते हैं तो आपका कोई भी चीज भूलेगा नहीं, आपको हर चीज याद रहेगा और हर चीज याद रहेगा तो आपका तैयारी हंड्रेड परसेंट है। तो आप लोग जितना हो सके रिवाइज कीजिएगा, ज्यादा कीजिएगा। यानी कि ओवरऑल कहा जाए तो सभी विषय में आपको रिवीजन एवरीडे करना चाहिए। प्रत्येक विषय में ज्यादा ध्यान देना चाहिए। प्रत्येक घंटी पर एक गिलास पानी जरूर पिए दोस्तों। टॉपर बनने के लिए शरीर पर भी ध्यान देना चाहिए, खान पान पर भी ध्यान देना चाहिए टॉपर बनने के लिए, और खाना पीना छोड़ना नहीं है। कमजोर पड़ जाएंगे, बीमार पड़ जाएंगे, दो महीना इसे निकल जाएगा तो टॉपर कैसे बनेगा। इसलिए खाने पीने पर भी ध्यान दीजिए और व्यायाम वगैरह भी कीजिए, इससे आपका याददाश्त क्षमता बढ़ेगा। कहां से करें तैयारी? कुछ तो टॉपर बनने के लिए आपको यह भी पता होना चाहिए कि आपको तैयारी कहां से करना चाहिए। तो दोस्तों, अगर आप लोग ऑफलाइन में क्लास करते हैं तो वही सबको तैयारी करना चाहिए जहां के टीचर काफी अनुभवी है, या तो वह बहुत आगे तक पढ़े लिखे हैं उनसे, या तो बहुत से स्टूडेंट्स अच्छा नंबर से पास किए हैं, या ऑनलाइन में। देखिए कौन से टीचर को कैसा पढ़ा रहे हो, आप लोग खुद से देख सकते हैं या पिछले साल के रिकॉर्ड को देख सकते हैं कि किस संस्थान से किस टॉपर ने बाजी मारी है, तो वहां से भी आप लोग पता चल जाएगा।